नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यहाँ पर चाइना ने एक unmanned helicopter को डिप्लॉय करने की बात की है और ये वाला जो unmanned helicopter है, मानव रहित helicopter, इसको डिप्लॉय करने की बात जो चल रही है वो असल में चल रही है तिब्बत पे और साथ ही में जो भारत के अलोंग बॉर्डर है उसके आसपास भी इसको डिप्लॉय किया जा सकता है। ठीक है, यहाँ पर हम बात करेंगे पर्टिकुलरली इस helicopter की स्पेसिफिकेशंस के बारे में और चाइना इसको किस तरीके से इस्तेमाल करने की सोच रहा है, किस तरीके से ये हमारे बॉर्डर के ऊपर जो है चाइना की निगरानी को बढ़ा सकता है। आइए स्टार्ट करते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जिसका नाम है अनिरुद्ध सर। ध्यान रखिएगा ये मेरी यूनिक आईडी है। ट्विटर पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, this is my Twitter handle. StudyIQ ने अपनी ऐप को लॉन्च कर दिया है, ऐप पे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। ये वाला course has already been launched past year prelims के डिस्कशन का, जिसमें पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज कवर किया गया है। ये वाले दो कोर्सेज लॉन्च होने वाले हैं, 1 जून से इनको लॉन्च कर दिया जाएगा। प्री बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है, आप इनको वहां पे जाके बाय कर सकते हैं। राइट, हम सभी जानते हैं, इससे परिचित हैं कि पिछले कुछ दिनों से, इनफैक्ट मैं कहूंगा पिछले 22 से 25 दिनों से लगभग जो प्रॉब्लम चल रही है वो चाइना बॉर्डर के साथ चल रही है। पहले 5 या 6 मई को हमने प्रॉब्लम देखी थी पैंगोंग लेक पे। ये पैंगोंग लेक जो है ये लद्दाख में लोकेटेड है, ईस्टर्न लद्दाख के पार्ट में है ये। और नाकुला जो कि सिक्किम में है, यहाँ पर 9 मई को प्रॉब्लम आई थी। यही नहीं, उसके बाद प्रॉब्लम जो है वो बढ़ते बढ़ते गलवान रिवर वैली में भी चली गई थी, जो कि पैंगोंग लेक से थोड़ा सा उत्तरी दिशा में लोकेटेड है। ठीक है, उसके बाद आपका डेमचौक एक काफ़ी कंटेस्टेड एरिया है, काफ़ी डिस्प्यूटेड एरिया है, यहाँ पर भी जो है एक तरीके से इनकर्जन या फिर कह सकते हैं स्टैंड ऑफ चल रहा है। और ऐसा नहीं कि यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो चाइना की तरफ से तो आ ही रही है, लेकिन इंडिया भी यहाँ पर पीछे नहीं हट रहा है। इंडिया यहाँ पर दिखाना चाहता है कि हम भी अपने ट्रूप्स को तैनात कर सकते हैं अगर आप जो है एलएसी को नहीं मानेंगे तो। ठीक है, यहाँ पर ऐसी रिपोर्ट्स भी आई थी कि लद्दाख में कोई इंक्रीज्ड helicopter एक्टिविटी भी देखने को मिल रही है और and one of deterrent fighter aircraft mission by India, ये भी यहाँ पे देखने को मिला है। यहाँ पर ये सारी न्यूज़ कटिंग्स आप देख सकते हैं। China increases troops in Ladakh, India to maintain aggressive patrolling. तो इंडिया ने भी यहाँ पर जो है वो गश्त करने की जो अपनी बेसिकली टेंडेंसी है उसको काफ़ी आक्रामक रखा है। China and India move troops as border tensions escalate. Chinese helicopters entered 12 to 15 kilometer inside Indian border in April. ये सारी न्यूज़ जो है पिछले ही महीने, इसी महीने की और कुछ पिछले महीने की न्यूज़ यहाँ पे हमने आपको दिखाई है। यहाँ पर इसी बीच चाइना कुछ प्लान कर रहा है। China's first domestically developed unmanned helicopter focused on plateau operations recently made its maiden flight from Avic base in Poyang, East China's Jiangxi province. जो ये जियांगजी प्रोविंस है ये यहाँ पर है। ठीक है, ये वाला चाइना का एक राज्य है और यहाँ पर ये लेक पेयोंग के पास में इसका एक अविक बेस है जहां पर से चाइना का unmanned helicopter जो है उसने उड़ान ली थी। ये इसकी खास बात ये भी है कि ये चाइना का पहला घर में बनाया गया, घर में विकसित एक unmanned मानव रहित helicopter है।
Right? At an Avic base in Pyongyang, it conducted several maneuvers including hovering, horizontal and vertical moves as well. तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने कंडक्ट की, हवरिंग से लेके हॉरिजॉन्टल वर्टिकल मूव्स तक इन्होंने दिखाया कि किस तरीके से ये helicopter क्या-क्या कर सकता है, राइट। ये दृश्य आप देख सकते हैं जब इसकी इनॉग्रेशन हुई थी, ये यहाँ पर लोग इकट्ठा हुए थे इसको देखने के लिए कि क्या-क्या helicopter यहाँ पे प्रदर्शन कर सकता है। यहाँ पर एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि चाइना का जो मेन प्लान है वो वैसे तो इसका, अच्छा एक और चीज़, helicopter का जो नाम है वो नाम है AR500C, ठीक है। चाइना इस helicopter को AR500C को तिब्बत में डिप्लॉय करने की बात कर रहा है, ठीक है। तिब्बत जो है दुनिया का एक बहुत ही विशाल प्लेटू है, तिब्बतन प्लेटू जिसको हम बोलते हैं, near the India China border. Tibetan plateau के बारे में थोड़े से बेसिक्स आपको बता दूं, ये इंपॉर्टेंट है आपके Prelims examination के लिए। ये दुनिया का हाईएस्ट और लार्जेस्ट प्लेटू है with an area of two million five hundred thousand square kilometres, ठीक है। इसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है। तिब्बतन प्लेटू जो है वो किस तरीके से बना हुआ है, बीच में आपका तिब्बतन प्लेटू है, साइड में जो है वो रेंजेस हैं, और दुनिया की दो सबसे ऊंची रेंजेस माउंट एवरेस्ट और के टू जो है काराकोरम रेंज, वो तिब्बतन प्लेटू के ही इर्द गिर्द बनी हुई है। यहां तक कि इसका एक और नाम है जिसका नाम है third pole, given its ice fields contain the largest reserve of the fresh water outside the polar regions, ठीक है। यहां पर coming back to the plane, helicopter, I am sorry, development of AR500C, इसको बनाने वाली जो कंपनी है वो है aviation industry corporation of China, इसीलिए इसको अविक बेस कहा जाता है। अविक का ही बेस है जहां पर से इसने प्रदर्शन दिखाया था अपना। ये अविक चाइना की ही एक स्टेट ओन्ड कंपनी है, ठीक है। इसका मेन मिशन क्या होगा, coming to the main point जिसकी हम, जिस, जिसकी हमें ज़्यादा अहमियत है, इसका मेन मिशन क्या होगा, ये बेसिकली रिकॉनेसेंस के लिए यूज़ किया जाएगा। रिकॉनेसेंस आप समझ सकते हैं, इंटेलिजेंस को गैदर करने के लिए यूज़ किया जाएगा, चेक करने के लिए कि यहाँ पर कोई और देश के लोग तो नहीं है, या फिर कोई हम कोई और एक्टिविटी हमें बॉर्डर पार अगर देखने को मिल रही है तो उस चीज़ को भी देखने को यूज़ किया जाएगा। और कम्युनिकेशन रिले, ठीक है, संचार का रिले करने के लिए भी यहाँ पर यूज़ किया जाएगा। It can also run electric disruption, target indication, fire strike, cargo delivery, nuclear radiation and chemical containment reconnaissance. काफ़ी सारी चीज़ें केवल एक ये helicopter कर सकता है। टारगेट को इंडिकेट कर सकता है, फायर स्ट्राइक भी कर सकता है, कार्गो की डिलीवरी भी कर सकता है, ठीक है, न्यूक्लियर रेडिएशन भी छोड़ सकता है। तो देख सकते हैं इसकी क्षमता जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर इसकी कैपेबिलिटीज़ की बात की जाए तो ये बेसिकली प्लेटू एरियाज में बनाने के लिए खास तौर से बनाया गया है। अब आप सोच रहे होंगे प्लेटू एरियाज में खास तौर से बना, ये उड़ने के लिए क्यों बनाया गया है। प्लेटू में क्या होता है, जो हवा है वो काफ़ी पतली होती है। क्योंकि हवा पतली होती है तो उड़ान भरनी काफ़ी कठिन होती है। स्पेशली अगर आप देखें किसी भी, अगर हम देखें किसी भी और जो आपका नॉर्मल फिक्स्ड विंग drone होता है जो कि एक विमान के रूप में होता है, इसको यहाँ पर उड़ान भरना काफ़ी कठिन है। Compare to a traditional fixed wing drone, a drone helicopter does not require a large air strip with long runways, making it more flexible to deploy. तो दो चीज़ें हैं, एक तो because यहाँ पर जो ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट है वो आसानी से उड़ नहीं पाता because हवा काफ़ी पतली होती है, और दूसरी चीज़ क्योंकि जो आपका ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट है उसको उड़ने के लिए एक लंबा रनवे चाहिए, वो चीज़ आपको यहाँ पर नहीं चाहिए।
तो इन दोनों चीज़ों की वजह से ये वाला जो प्लेन है ये काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज आपका अलग से रखता है, ठीक है। कमिंग बैक, इसकी कैपेबिलिटी, ये बेसिकली इसकी मैक्सिमम स्पीड 170 किलोमीटर्स एन आवर है, मैक्सिमम टेक ऑफ वेट इसका 500 किलोग्राम का है। काफ़ी डिजिटल है, काफ़ी इंटेलिजेंट है और ये it is installed with number of advanced flight programs for efficient and the space flights, safe flights, ठीक है। टेक्नोलॉजी डायरेक्टर जो अविक हेलीकॉप्टर के ब्रांच में है, उन्होंने कहा है कि ये इतना आसान हमने बनाया है कि इसको केवल एक कीबोर्ड और एक स्क्रीन के थ्रू हम आसानी से नियंत्रित कर सकते हैं, यानी कि इसको एक रिमोट लोकेशन से चलाना काफ़ी आसान है। तो आप देख सकते हैं वॉरफेयर जो है वो किस तरीके से एक डिजिटल वॉरफेयर की नई एरा में एंट्री हमें देखने को मिल रही है यहाँ पर, करेक्ट। यहाँ पर अंत में यही कहना चाहूंगा, यदि भविष्य में चीनी सेना में कमीशन किया जाता है तो AR500C जैसा मानव रहित हेलीकॉप्टर उच्च ऊंचाई वाले सीमा क्षेत्रों में मिशन में मदद कर सकता है, क्योंकि ये विस्तारित अवधि और गश्ती स्थानों के लिए आसमान पर चौकस नज़र रख सकता है और जो पैदल सेना के लिए कठिन है। तो इमेजिन कीजिए वो वाले इलाके जहां पर, और आप जानते हैं इंडिया चाइना का जो बॉर्डर है वो काफ़ी ज़्यादा माउंटेनियस है, पहाड़ी इलाका वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा है, जहाँ पर कि गश्त करनी या फिर ट्रूप्स का, जवानों का वहाँ पर रुकना और खड़े होकर गश्त करना काफ़ी कठिन माना जाता है। उस केस में ये उनको काफ़ी एडवांटेज दे सकता है, चाइना को यहाँ पर अपर हैंड मिल सकता है। और अभी इन्होंने बात की है तिब्बतियन प्लेटू में इसको डिप्लॉय करने की। व्हाट इफ इसको ये जो सेंसिटिव एरियाज हैं जैसे कि लद्दाख वाला एरिया है या फिर सिक्किम वाला एरिया, वहाँ पर भी डिप्लॉय करते हैं तो ये और भी कठिन साबित हो सकता है भारत के लिए। इसी नोट पे वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you for listening. As always stay tuned and stay safe.